आज हमारे पास आ गया है Realme का buds q2 neo। आप देख रहे हैं Tech Unique, मेरा नाम है Tanmay। Let's start the video. जैसे कि आप देख सकते हैं, इसे मैंने ऑर्डर कर दिया था फ्लिपकार्ट से पहले ही सेल पे। ये जो है मुझे तेरह सौ रुपये का पड़ गया है फ्लिपकार्ट से, और नीचे दिए हुए लिंक, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आप जाके जो है इसे चेकआउट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, इसमें जो है बिल आपको देखने को मिल जाएगा। और ये है Realme का buds q2 neo, जो कि यहाँ पे सेम टू सेम यहाँ पे Dizo के ईयरबड्स जैसा ही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Q2 neo लिखा हुआ है, साइड में कुछ चीज़ें लिखी हुई है। ट्वेंटी आवर्स का लॉन्ग लास्टिंग आपको बैटरी देखने को मिलेगा। साथ में जो है आपको यहाँ पे टेन एम के लार्ज ड्राइवर्स देखने को मिलेंगे, और साथ में आपको जो है दस मिनट के चार्ज पे वन ट्वेंटी मिनट्स का जो है प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा, मतलब दस मिनट के चार्ज पे दो घंटे का प्लेबैक। और पीछे कुछ चीज़ें लिखी हुई है। एम आर पी यहाँ पे अगर मैं दिखाना चाहूँ तो दो हज़ार पाँच सौ रुपये लिखा हुआ है, बट ये मुझे तेरह सौ रुपये का मिल गया था। यहाँ पे और भी कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। एटी एट एम एस का सुपर लो लेटेंसी दिया गया है, साथ में जो है आपको इंस्टेंट कनेक्शन और environmental noise cancellation for calls दिया गया है। तो जल्दी से इसके सील को ओपन कर लेता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है सबसे पहले ईयरबड को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है यूएसबी केबल, साथ में आपको देखने को मिलता है एक्स्ट्रा ईयर टिप्स, एक बड़ा सा मैनुअल जो कि आपको रीड करना चाहिए अगर आप पहली बार टी डब्ल्यू एस खरीद रहे हैं तो। और आपको यहाँ पे देखने को मिलता है Realme का buds q2 neo, जो कि यहाँ पे सेम टू सेम यहाँ पे Dizo के बड्स जैसा ही है। इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये आप देख सकते हैं Realme का buds q2 neo। यहाँ पे आपको Realme का ब्रांडिंग देखने को मिलता है। अगर मैं खोलता हूँ तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं बड्स रखे हुए हैं। नीचे की तरफ आपको एक छोटा सा एलईडी लाइट देखने को मिलता है, और पीछे की तरफ जो है आपको माइक्रो यूएसबी का पोर्ट देखने को मिलता है। तेरह सौ रुपये के हिसाब से माइक्रो यूएसबी पोर्ट थोड़ा सा यहाँ पे आउटडेटेड लगता है, बट ठीक है। अब वही सेम चीज़ को इनको डालना था यहाँ पे भी रीब्रांड करके, तो ये तो करना ही था। अब देख लेते हैं टी डब्ल्यू एस की तरफ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो Realme की ब्रांडिंग है, यहाँ पे अगर मैं Realme के ब्रांडिंग के जगह पे अगर मैं Dizo की ब्रांडिंग डाल देता हूँ तो यहाँ पे आपको फ़र्क भी नहीं पता चलेगा कि कौन से कंपनी का है ये। इसको अगर मैं ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ईयरबड्स देखने को मिलता है। हिंज की क्वालिटी एकदम सेम टू सेम है Dizo के gopods D जैसा। और गाइज यहाँ पे जो है बड्स को निकाल के अगर मैं दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे आपको प्लास्टिक लगा के दिया गया है। इसको मैं जल्दी से निकाल लेता हूँ। यहाँ पे जो है कुछ इस प्रकार का आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है इसके ईयरबड में। ये आप देख सकते हैं ऐसा कुछ ब्लैक एंड वाइट या फिर मैं कहूँ जिगजैग सा डिज़ाइन देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। बट ओवरऑल जो ईयरबड है वो यहाँ पे सेम टू सेम Dizo के gopods D जैसा ही है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ बिल्ड क्वालिटी भी सेम टू सेम है। मैग्नेट्स भी यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी दिए गए हैं क्वालिटी, और हिंज भी काफ़ी अच्छा है। हालांकि दोस्तों ऐसा लग रहा है कि हिंज जो है हल्का हल्का यहाँ पे लूज़ होना स्टार्ट हो जाएगा यूज़ करते करते। और ओवरऑल जो है बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बट यहाँ पे स्क्रैचेस जो है वो काफ़ी जल्दी आ सकते हैं। इसको जो जल्दी से फ़ोन से कनेक्ट करते हैं, यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। अब गाइस इसको कनेक्ट करने का जो सिंपल तरीका है, आपको जो है ईयरबड्स को केस में मैं पहले तो रख लेता हूँ यहाँ पे।
केस में रखने के बाद जो है यहाँ पे आपको सिंपली केस को ओपन करना है और आपको अपने फ़ोन में जो है ब्लूटूथ ऑन कर लेना है और सर्च कर लेना है इसे। तो यहाँ पे जो है लिख करके आ चुका है रियलमी का buds Q2 neo, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको टैप कर लेता हूँ, ये आ चुका है, यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है Realme Buds Q2 Neo। Settings में चलते हैं जल्दी से, बैटरी एक बार देख लेते हैं। बैटरी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है 90% out of the box. Settings में चलते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा हाई क्वालिटी ऑडियो, जो कि यहाँ पे शो करता है कि आपको AAC का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अब गाइस इसे कनेक्ट कर ही लिया है तो जल्दी से इसमें कुछ गाने वगैरह सुनता हूँ और आपको बताता हूँ इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। तो गाइस यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी मैंने Realme Buds Q2 Neo का तो सुना ही, साथ में जो है मैंने यहाँ पे Dizo के GoPods D को भी सुन लिया। मैंने यहाँ पे जो है इसको डिफरेंस निकालने की कोशिश करी कि क्या जो है साउंड में डिफरेंस है। सबसे पहले तो है यहाँ पे जो क्वालिटी है उसमें डिफरेंस है, क्योंकि यार यहाँ पे जो कोडेक है Realme Buds Q2 use कर रहा है AAC का कोडेक, और गाइस यहाँ पे जो Dizo का GoPods D है ये यूज़ कर रहा है SBC का कोडेक। तो गाइस यहाँ पे जो है सबसे पहले तो ऑडियो के क्वालिटी में जो है वो डिफरेंस आ जाता है। दूसरे डिफरेंस की अगर मैं बात करूँ तो वो है यहाँ पे बेस में। बेस में जो है थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा ज़्यादा बूमी बेस आपको देखने को मिलेगा Realme के buds Q2 Neo में। और गाइज यहाँ पे AAC का सपोर्ट होने के कारण से जो है यहाँ पे क्लैरिटी और जो क्वालिटी जैसे कि मैंने आपको बताया वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है Realme के buds Q2 Neo में। वहीं पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ Dizo के GoPods D की, तो Dizo का GoPods D जो है हल्का सा कम क्वालिटी के साथ आता है, बट यहाँ पे भी जो है क्वालिटी साउंड की SBC codec के हिसाब से ठीक है। और यहाँ पे बेस हालांकि थोड़ा सा कम लगता है Realme से, बट यहाँ पे भी इसके प्राइस में ये जो है ये सही है। बट अगर आपको 1300 या 1400 रुपए का दोनों दिखते हैं बाई करते वक्त, तो गाइस आपको सिंपली जाना चाहिए Realme Buds Q2 Neo के साथ, क्योंकि यहाँ पे जो AAC का कोडेक है वो यहाँ पे ऑडियो की क्वालिटी को थोड़ा सा अच्छा कर देता है। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी के मामले में मैं जो है यहाँ पे कहना चाहूँगा कि आपको सिंपली जाना चाहिए Realme Buds Q2 Neo के साथ instead of Dizo GoPods D। और गाइज यहाँ पे जो है इसके साउंड क्वालिटी को मैं रेटिंग देना चाहूँगा 4.5 आउट ऑफ 5। यहाँ पे जो है Realme वालों ने कहा है कि इसमें जो है एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है कॉलिंग करते वक्त, तो इसको जल्दी से टेस्ट करते हैं इसके माइक्रोफोन को। सबसे पहले जो है मैं यहाँ पे एसी ऑन करके आपको सुनाने वाला हूँ, उसके बाद आपको मैं फ़ैन ऑन करके भी सुनाऊंगा कि कितना जो है ये नॉइस को कैंसिल आउट करता है। तो ये रहे आपके सामने माइक्रोफोन सैंपल्स।
अभी अभी जो आवाज सुन रही है ये रिकॉर्ड हो रहा है Realme Buds Q2 Neo के माइक्रोफोन से। अभी जो है पीछे की तरफ एसी ऑन है ताकि आपको सुनाई दे कि कितना जो है ये नॉइस एसी का कैप्चर कर रहा है या फिर कितना जो है ये नॉइस को कैंसिल आउट कर पा रहा है। मेरी आवाज को कैसा ये कैप्चर कर रहा है वो आपको यहाँ पे सुनना है, ताकि यहाँ पे जो है आपको पता चले कि कैसा जो है इसका माइक परफॉर्म करता है।
कॉलिंग और मीटिंग के वक्त। और गाइस अभी जो है मैंने फैन को ऑन कर लिया ताकि आपको यहाँ पे समझ में आए कि कितना जो है ये नॉइस को कैंसिल आउट कर पाता है, फैन का आवाज़ क्या है ये कैंसिल आउट कर पाता है या नहीं, वो यहाँ पे आप सुन सकते हैं। और बाकी जो है यहाँ पे मुझे इसकी माइक्रोफोन की क्वालिटी अच्छी लगी है प्राइस के अकॉर्डिंग। बाकी आपको यहाँ पे सुनना है मेरी आवाज़ को कि कैसे इसे कैप्चर कर रहा है और कैसे जो है आपको आवाज़ सुनने में आएगा इसके माइक्रोफोन के थ्रू कॉलिंग में और वीडियो कॉल में।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं तो गाइज यहाँ पे जो सबसे पहला एक्स्ट्रा फीचर है वो है यहाँ पे Realme Link का ऐप, तो उसको जल्दी से देख लेते हैं। वैसे Realme Link का ऐप का जो है मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये है Realme Link का ऐप। अब गाइज ये जो है मेरे फ़ोन के साथ कनेक्ट किया हुआ है Realme का buds Q2 Neo। अब सिंपली आपको ऐप के अंदर जा कर के जो है यहाँ पे देख लेना है कि यहाँ पे आपको जो realme buds q2 Neo है वो शो कर जाएगा और यहाँ पे आपको लेफ्ट एंड राइट का जो है बैटरी भी देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है सिर्फ और सिर्फ आपको बैटरी लाइफ देखने को मिलता है, साउंड इफेक्ट्स आपको देखने को मिल रहा है जहाँ पे जो है बेस बूस्ट प्लस मोड आपको देखने को मिल रहा है, डायनामिक मोड आपको देखने को मिल रहा है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे करा हुआ है, ब्राइट मोड देखने को मिल रहा है। मोड्स में जो है आपको यहाँ पे गेमिंग मोड देखने को मिल जा रहा है जो कि आप ऑन कर सकते हैं अगर आपको गेमिंग करना है 88 ms के लो लेटेंसी के साथ। और यहाँ पे आपको बटन की सेटिंग देखने को मिल रही है जहाँ पे आप इसके टच कंट्रोल्स को चेंज कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इतना ही कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल रही है Realme Link के ऐप में, यहाँ पे Realme Buds Q2 Neo के साथ। Realme Link का ऐप तो आपने देख ही लिया, यहाँ पे जो है आपको IPX5 की भी रेटिंग देखने को मिलती है। साथ में जो है आपको यहाँ पे एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन भी देखने को मिलता है इसके माइक्रोफोन में, जो कि आपने यहाँ पे सुन लिया इसके माइक्रोफोन का सैंपल। साथ में जो है आपको इसमें गेमिंग मोड भी देखने को मिलता है। अब गाइस मैंने जो है इसमें गेमिंग वगैरह करके देखा है, 88 ms का जो लो लेटेंसी है, यहाँ पे आपको 88 ms का जो लो लेटेंसी वाली चीज़ है वो आपको सभी Realme या फिर Dizo के नेकबैंड्स और ईयरबड्स में देखने को मिलता है। ये जो चीज़ है यहाँ पे भी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। आप आराम से BGMI इसमें खेल सकते हैं अगर आप जो है एक मीडिया मीडियोकर प्लेयर है या फिर आप जो एक लो लेवल वाले प्लेयर हैं तो आप जो है खेल सकते हैं। काफ़ी बेसिक लेवल वाले प्लेयर हैं तो आप जो है इसमें आराम से खेल सकते हैं BGMI। But अगर आप जो है एक हाई लेवल या फिर हाई टीयर वाले प्लेयर हैं तो आपके लिए ये रिकमेंडेड नहीं रहेगा। टच कंट्रोल्स की अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे आपको डिज़ाइन देखने को मिल रहा है ईयरबड में। इस वाले पार्ट में जो है आपको यहाँ पे टच कंट्रोल्स देखने को मिलता है। आपको जो है सिंपली इस पर टैप करना है और बहुत ही अच्छे तरीके से जो है टच कंट्रोल्स वर्क कर जाता है। सेंसर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और सेंसर जो है काफ़ी बड़ा भी दिया हुआ है और काफ़ी सेंसिटिव यहाँ पे आपको टच कंट्रोल देखने को मिल रहे हैं। काफ़ी ईजी टू यूज़ भी है यहाँ पे।
और टच कंट्रोल जो है आप यहाँ पे Realme Link ऐप से जो है कस्टमाइज भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की तरफ। तो गाइस यहाँ पे जो है आपको केस में देखने को मिलता है 400 हंड्रेड एम एच की बैटरी और आपको यहाँ पे जो है बड्स में देखने को मिलता है 40 एम एच की बैटरी। ये जो है आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पे बैटरी बैकअप देने में सक्षम होता है। हालांकि दोस्तों कंपनी ने यहाँ पे क्लेम करा है कि आपको जो है बैटरी लाइफ 20 घंटे का देखने को मिलने वाला है। बट गाइज यहाँ पे मेरे यूसेज के हिसाब से मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि ये जो बैटरी लाइफ है आराम से आपको पंद्रह घंटे तक का बैटरी बैकअप दे सकता है अगर आप गेमिंग मोड यूज़ नहीं करते हैं तो। बट अगर आप गेमिंग मोड यूज़ करते हैं तो आपको जो है आराम से बारह या फिर ग्यारह दस घंटे का, ग्यारह दस या फिर बारह घंटे का आपको आराम से बैटरी बैकअप मिलेगा। और चार्जिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिल रहा है। अगर आप इसे दस मिनट तक चार्ज करते हैं तो आपको जो है one twenty minutes, one twenty minutes मतलब दो घंटे का जो है आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। और यहाँ पे चार्जिंग के लिए जो है आपको पीछे की तरफ माइक्रो यूएसबी का पोर्ट देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये थोड़ी सी यहाँ पे ख़राब बात लगी है क्योंकि यहाँ पे यूएसबी टाइप सी पोर्ट देना चाहिए था। ओवरऑल जो है ठीक है, वैसे ही सेम केस को यूज़ करना था, dizo के सेम केस को यहाँ पे यूज़ करना था, इसलिए यहाँ पे इन्होंने माइक्रो यूएसबी पोर्ट को रखा हुआ है ताकि ज़्यादा पैसे खर्च ना हो, वही सेम केस में जो है एक नया टीडब्ल्यूएस निकल जाए। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि काफ़ी अच्छी टीडब्ल्यूएस है। थोड़ा सा हल्का सा चेंज करके जो है dizo को हल्का सा चेंज करके जो है यहाँ पे नया एक टीडब्ल्यूएस निकाल दिया है। अभी थोड़ा सा फर्स्ट एक दो सेल में जो है यहाँ पे तेरह सौ चौदह सौ रुपये का मिल रहा है, बट ये जो है जल्दी इसका प्राइस बढ़ने वाला है। मुझे ऐसा लगता है कि अराउंड दो हज़ार या फिर पंद्रह सौ के अराउंड ये मिलेगा। ओवरऑल जो है मेरे तरफ से ये रिकमेंडेड रहेगा अगर ये दो हज़ार रुपये के अंडर भी आता है तो, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिल रहा है, गेमिंग मोड देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको ए ए सी का कोडैक देखने को मिल जाता है, साथ में इसमें साउंड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ओवरऑल मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पे इन लोग ने जो है एक काफ़ी बढ़िया रेसिपी ढूंढ लिया है कि पुराने ईयरबड्स को या फिर मैं वो कहूँ पुराने टीडब्ल्यूएस को यहाँ पे नए नाम के साथ लॉन्च किया जाए। यहाँ पे जो पुराना वाला था realme buds Q, उसी को यहाँ पे इन्होंने फिर से रिलॉन्च कर दिया है, सिर्फ थोड़े मोड़े चेंज करके। अगर आपको जो इसे बाय करना है तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हैं। इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।